Hello everyone, welcome to this channel. I am CS Ritu. आज का वीडियो है माइनिंग कंपनी एनएमडीसी लिमिटेड पे। एनएमडीसी लिमिटेड ने आज अपने फाइनेंशियल रिजल्ट डिस्क्लोज किए हैं मार्च क्वार्टर और ईयर एंडेड मार्च 2024 के। सो, कैसी परफॉर्मेंस कंपनी ने मार्च क्वार्टर और ईयर एंडेड मार्च 24 में रिपोर्ट करी है, ये जानेंगे हम इस वीडियो में। रिजल्ट के साथ इस कंपनी में फाइनल dividend भी रिकमेंड हुआ है। सो कितने का dividend आया है, dividend की इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है, ये भी हम इस वीडियो में जानेंगे। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये जान लेते हैं नंबर्स कंपनी ने कब डिस्क्लोज किए हैं। एनएसई की वेबसाइट पे कंपनी के नंबर्स 951 पे अपलोड हुए हैं। सो, आज काफ़ी लेट कंपनी ने अपने नंबर्स डिस्क्लोज किए हैं। नंबर्स की हाईलाइट अगर हम देखें, रुपी एंड करोड़ में यहाँ पर डेटा गिवन है। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आया है मार्च क्वार्टर में 6489 करोड़ का। लास्ट ईयर मार्च क्वार्टर में 5851 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू था। यहाँ पर रेवेन्यू में इंक्रीज है लास्ट ईयर के कंपैरिजन में रेवेन्यू में 10% का इंक्रीज है। एंड लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन में देखें 5409 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू था। सो लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन में रेवेन्यू में 20% का इंक्रीज है। फुल ईयर के लिए भी कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा है। फुल ईयर के लिए कंपनी का रेवेन्यू आया है 21,308 करोड़ का, जो कि लास्ट ईयर 17,667 करोड़ का था। एक्सपेंसेस कंपनी ने मार्च क्वार्टर में रिपोर्ट किए हैं 4519 करोड़ के। एक्सपेंसेस में इंक्रीज है लास्ट ईयर से भी, लास्ट क्वार्टर से भी। फुल ईयर के लिए भी कंपनी के एक्सपेंसेस बढ़े हैं, इसीलिए प्रॉफिटेबिलिटी इस बार घटी है। फुल ईयर के लिए कंपनी के एक्सपेंसेस हैं 14,444 करोड़ के, जो कि लास्ट ईयर 12,026 करोड़ के थे। इसके अलावा प्रॉफिटेबिलिटी की पोजीशन देखें, 1416 करोड़ का नेट प्रॉफिट कंपनी ने रिपोर्ट किया है। लास्ट ईयर मार्च में 2277 करोड़ का प्रॉफिट था। लास्ट ईयर के कंपैरिजन में प्रॉफिटेबिलिटी में 38% का डिक्लाइन कंपनी ने रिपोर्ट किया है। लेकिन फुल ईयर के लिए अगर देखें तो फुल ईयर के लिए कंपनी का प्रॉफिट है 5572 करोड़ का। लास्ट ईयर के कंपैरिजन में यहाँ पर इंक्रीज है slight. And earning per share company ने रिपोर्ट किया है मार्च क्वार्टर में 4.82 रुपी का। लास्ट ईयर के कंपैरिजन में डिक्लाइन है, लास्ट क्वार्टर से भी डिक्लाइन है, बट फुल ईयर के लिए ईपीएस आया है 19.02 रुपी का, जो कि लास्ट ईयर 19.11 रुपी था। सो फुल ईयर के लिए भी ईपीएस में कंपनी ने डिक्लाइन रिपोर्ट किया है। एंड कंपनी की सेगमेंट वाइज परफॉर्मेंस देखें, आयरन ओर में कंपनी ने मार्च क्वार्टर में 6427 करोड़ का रेवेन्यू रिपोर्ट किया है। लास्ट ईयर से भी इंक्रीज है, लास्ट क्वार्टर से भी इंक्रीज है। एंड फुल ईयर के लिए भी परफॉर्मेंस में इंप्रूवमेंट है, 21,049 करोड़ का रेवेन्यू है। इसी सेगमेंट में कंपनी का सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आता है। पैलेट सेगमेंट में कंपनी का 62 करोड़ का रेवेन्यू आया है। लास्ट क्वार्टर से डिक्लाइन है, लास्ट ईयर के कंपैरिजन में यहाँ पर इंक्रीज है। फुल ईयर के लिए भी रेवेन्यू में इंक्रीज है। एंड वीडियो को कंक्लूड करने से पहले ये भी जान लेते हैं कितनी वैल्यू का dividend एनएमडीसी लिमिटेड में आया है। एनएमडीसी लिमिटेड में फाइनल dividend रिकमेंड किया है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने 1.5 रुपी पर इक्विटी शेयर का। ये क्योंकि फाइनल dividend है, अप्रूव होगा कंपनी की एनुअल जनरल मीटिंग में। एनुअल जनरल मीटिंग की डेट और इस dividend की रिकॉर्ड डेट अभी अनाउंस नहीं हुई है। जैसे ही अनाउंस होगी हम आपको अपडेट कर देंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
कंपनी इस फाइनेंशियल ईयर में ऑलरेडी 5.75 रुपी का इंटरिम dividend डिक्लेयर कर चुकी है। आज फाइनल dividend रिकमेंड हुआ है 1.5 रुपीस पर शेयर का। इस dividend की पेमेंट एजीएम में अप्रूव होने के with in 30 days eligible share holders को हो जाएगी। वो शेयर होल्डर्स एलिजिबल होंगे इस dividend के लिए जो रिकॉर्ड डेट पे स्टॉक को होल्ड करते होंगे। सो, कल कैसा रिएक्शन स्टॉक में नंबर्स का देखने को मिल सकता है? मेरे व्यू के हिसाब से मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है, क्योंकि कंपनी का रेवेन्यू इंप्रूव हुआ है तो रेवेन्यू टर्म्स में नंबर्स अच्छे हैं, बट नेट प्रॉफिट में डिक्लाइन है, तो मिक्स्ड रिएक्शन रिजल्ट्स का देखने को मिल सकता है। इसके अलावा जैसे ही इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन कंपनी की तरफ से आ जाएगा तो रिजल्ट का डिटेल एनालिसिस वीडियो भी मेरे चैनल पर आ जाएगा। आज के वीडियो में इतना ही। रिजल्ट पर अपना ओपिनियन ज़रूर बताइए। Thank you for watching.